बिस्मिल्ला है रह्मान रहीम, अस्सलाम अलेकुम एव्रिवन, उमीद करती हूँ कि आप सब बिलकुल ठीक होंगे, मेरा नाम है फात्मा और आप देख रहे हैं FM सभावर्ची हाना दोस्तों बकराईद आने वाली है और आज मैं आप लोगों के लिए के आई हूँ बहुत ही मज़ेदार बकराईद के हवाले से रेसिपी आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी वर्ल्ल्स बेस्ट बीफ कराईद की रेसिपी जो के बहुत मज़ेदार बनके तियार होती है बनती भी चैन्द इंग्रेडियेट्स के साथ है, बहुत सिंपल और इजी सी रेसिपी है तो चलिए विदाउट पिस्टिंग एनी टाइम, लेट्स गेट स्टार्टेड बिस्मिल्लाहरामान रहीम सबसे पहले आपने एक कडाही लेनी है, इसके अंदर आपने आधा कप के करीब कुकिंग ओल शामिल करना है ऑईल डालने के बाद आपने इसमें शामिल करना है प्यास मैंने यहां पे दो अदद बड़े प्यास लिये हैं, यानि के लार्ज साइज के प्यास अगर आपके पास दर्म्याने साइज का प्यास है तो तीन अदद ले लीजेगा प्यास को आपने बारीक-बारीक कट करना है और इसे ओयल के साथ आपने इतना पकाना है कि यह लाइट सा गोल्डन ब्राउन हो जाए यह रेसिपी सबसे जादा इजी रेसिपी है और इसे बिगनर्स भी ट्राइ कर सकते हैं आपकी रेसिपी बिल्कुल परफेक्ट बनेगी तो जब प्यास जो है वह अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो आपने इसमें शामिल कर देना है आदा किलो गाय का प्यास के साथ आज को आपने दर्म्याना रखना है यह रेसिपी मैंने स्पेशली उन लोगों के लिए डिजाइन की है जो के प्रेशर कुकर का इस्तमाल बिल्कुल भी नहीं करते तो यह आप देख सकते हैं 10 मिनिट हो गए थे प्यास और गोश्ट को भूनते हुए तो मैं इसमाइल डाले यहाँ पर लिये थे 4 अधध इनको मैंने चॉप कर लि और वह इसमें शामिल कर दिये चिल्का ने टिमाःट गोर कर दिना है अब आपने यहाँ टिमाटर में के बाद इसको तक्रीबधन एक मिनुट के लिए भून लेना है और फिर इसमें शामिल कर देने ह 1 teaspoon काली मिर्च का पाउडर 1-4 teaspoon धनिया पाउडर इसमें जाएगा 1 teaspoon जितना साथ ही हम इसमें शामिल करेंगे जीरा पाउडर 1 teaspoon हाफ टी स्पून साबिच जीरा ये सारे मसाले डालने के बाद आपने इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है और अब मैं इससे भूनूंगी तकरीबन 10-15 मिनिट के लिए टेमाटर डालने के बाद तो जब तक टेमाटरों को मैं भून रही हूँ तब तक अगर आप चैनल पे न्यू है वीडियो फर्स टाइम देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा वीडियो को लाइक शेर और कॉमेंट करना मत भूले यानि के डेट लीटर पानी और ग्लास में ये होता है तकरीबन 6 ग्लास पानी डालने के बाद आपने इसको मिक्स करना है और फिर इसे कवर करना है और कवर करके तकरीबन एक से डेट घंटे के लिए आपने इसको दरम्यानी आँच पे कुकर लेना है तांके गोश्ट अच बच जाएगा और अगर आप लोग गोश्ट को प्रेशर कुकर में गला चुके हों तो फिर आपने इसके अंदर ये डेट लीटर पानी बिल्कुल भी शामिल नहीं करना बाकी आपने सेम प्रॉसेस फॉलो करना है और ये आपने दिहान रखना है कि जब आप इसके अंदर पा कि आपके देकी बारे से और प्रिसे दुबारा से आपने कवर कर दे ओट कर करना है कि या इनfa इतना पकाना है कि दही का पानी ड्ल्रव को जाए तो यह आप दी का पानी आलमोस ड्राय हो चुका है इस पर आपने इसके अंदर आदी चोटी चमश गलर मसाला पावडर डालन है इसके बाद मैंने इसमें दो से तीन हरी मिर्चय डाली है चौप कर करके एक चमच भरके बारी कटा हुआ लंबा अध्रक डाला है मैंने इसमें mix कर लेंगे इसको mix करने के बाद आपने आंच co को तेज कर देना है तेज आंच पर आपने गोश्ट को अच्छे से भून लेना है आपने गोश्ट को इतना भूनना है कि गोश्ट ऑईल छोड़ दे जब ऑईल ऊपर आ जाएगा तब आपने इस पर शामिल कर देना है बारी कटा हुआ ताजा धनिया धनिया डाल के आपने इ रेसिपी है आपने इस रेसिपी को लाजमी ट्राय करना है आपको ये कडाही बहुत ज्यादा पसंद आएगी रेसिपी ट्राय करें तो फीडबेक दे सकते हैं कॉमेंट सेक्शन में इसके इलावा रेसिपी की पिच्चर शेयर कर सकते हैं मेरे साथ ओन माई इंस्टाग्राम विडियो अच्छी लगी होते से लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा कॉमेंट कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा मैं मिलूंगे आपसे नई वीडियो के साथ तब तक के लिए मुझे दीजिएगा इजादत अपना बहुत सारा ह आ लखिएगा दौा में आ लखिएगा टेक केर अलाहाफिज अलानी के बान